दोस्तों, यह है Motorola Edge 50 Pro, यह एक amazing flagship grade smartphone है, यह unique world's first features के साथ में आता है, और इसको प्राइजिंग है इतना बढ़िया है कि यह ना सरिफ जो हाली में लॉंच हुए smartphone से उन्हें टकर दे रहा है, प्राइजिंग के मामले में, लेकिन यह जो smartphone है, उन smartphone को भी टकर दे रहा है, जिनका जो pricing है, थोड़ा सा higher side में है, तो इस वीडियो में, जो Motorola Edge 50 Pro 5G smartphone है, इसका comparison करने वाला हूँ, इस OnePlus 12R 5G smartphone के साथ में, दोनों ही बहुत ही बढ़िया specifications के साथ में आते हैं, और देखे, जब कभी आप कोई smartphone खरीते हैं, तो अक्सार ऐसा होता है कि आपको weightage देना पड़ता है features के मामले में, मतलब कि किस smartphone का जो feature है, अब वो बहतर है, चलिए, इस वीडियो में चेक करते हैं कि ये दोनों smartphone में कौन सा बहतर है, देखते रहे हैं, चलिए सबसे पहले camera से शुरुआत करते हैं, दोनों smartphone पर 50MP का main camera दिया हुआ है, लेकिन Moto Edge 50 Pro ये अलग है, क्योंकि ये दुनिया का पहला AI Powered Pro Grade camera 50MP with F1.4 aperture के साथ में आता है, इसमें Quad Pixel Technology उसके आगया है, with OIS और laser autofocus भी दिया हुआ है, अब ये जो laser autofocus है ये खास करके low light condition में बहुत बढ़िया तरीके से focusing करता है, इसके अलावा 10MP का telephoto camera है, with 3X optical zoom, 30X hybrid zoom दिया हुआ है, OIS के साथ में, और 13MP का ultra wide macro and depth camera भी दिया हुआ है, OnePlus 12R पे 50MP का F1.8 aperture वाला camera है, with OIS, और 8MP का ultra wide camera है, fixed focus camera है, और एक macro lens दिया हुआ है, 2MP का, वैसे camera का जो specifications है, दोनों का ही अच्छा है, लेकिन ये जो Moto H50 Pro है, इसका जो specifications है, ये भेतर है, और ये AI powered pro grade camera के साथ में आता है, जो कि आपको एक added advantage दे photography के expert नहीं है, Moto H50 Pro पर 50MP का quad pixel camera दिया हुआ है, और ये F1.9 aperture के साथ में आता है, जबकि OnePlus 12R पर 16MP का fixed focus front camera दिया हुआ है, वैसे specs अपनी जगा पर है, दोनों का जो camera comparison है, real world में चेक करते हैं, लेकिन उसके पहले, ये जो Moto phone है, इसमें कुछ AI features है, काफ़ interesting है, उसके बारे मे मैं आपको पहले बताता हूँ, तो जो Moto smartphone है, इसका जो camera है, इसमें मैं photo mode में हूँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि मुझे suggestion दे रहा है, कि portrait mode में shift करें, इसमें AI feature दिया है, जो की, जो shots है, उन्हें enhance करने वाला है, तो ये दिखे, मैंने ये shot लिया हुआ है, और ये photos है, इन्हें काफी lively बनाता है, तो यहाँ पर देखे, जो screen है, उसके उपर आप tap and hold करें, और उसके बाद में, जो wallpaper option है, उसमें personalization का option दिया हुआ है नीचे, उसे आपको tap करना है, ये देखे, ये है personalized screen, यहाँ पर आपको tap करना है, और नीचे देख सकते हैं, कि made AI का option दिय किया हुआ है, basically आपको pattern select करना है, उसके बाद में जो tick sign है उसके पर आपको tap करना है, और tap करना के बाद ये जो AI system है, ये automatically आपके लिए एक नया wallpaper create करके देने वाला है, जो pattern आपके select किया है, उसके basis पर और आपको कुछ options भी मिलने वाले हैं, तो ये देखे, ये एक option दिया है, capture method, auto smile capture, जिसे मैंने enable रखा हुआ है, और gesture selfie का भी option दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखे, मैंने जो photo mode है, इसे select किया है, और मैं कुछ भी नहीं करने वाला हूँ, जो subject है, जैसे ही वो smile करेगा, तो आप देख सकते हैं कि ये जो system है, automatically shot लेगा, ये देखे, इसमें intelligent autofocus tracking system भी दिया हुआ है, जो कि subject को काफी बढ़िया तरीके से track करता है, और यहाँ पर देखे, long exposure का option भी दिया हुआ है, traffic, trail lights, या फिर water, clouds, ये है light painting, और ये है star trails, तो ये ready made options available है, जिनसे आप amazing photos shoot कर पाएंगे, तो यहाँ पर मैंने ये light exposure का option select किया हुआ है, और मैं इसे on करत हुआ हूँ, और यह देखे, इस प्रकार के light paintings आप create कर पाएंगे, तो यह देखे, light painting यूज करके मैंने ये shot shoot किया हुआ है, तो यहाँ पर देखे, ये left hand side है, ये motor से shoot किया हुआ है, और right hand side मैंने one plus 12R से shoot किया हुआ है, और यहाँ पर मुझे definitely motor का shot है काफी बढ़िया इसने actual colors जो है, उसे capture किया है, और अगर मैं zoom in करूँ, तो देख सकते हैं कि जो details है, वो भी motor का बहतर है, ये है एक और shot, यहाँ पर भी motor ने काफी बढ़िया काम किया है, खास करके colors एकदम perfect है, ये मैंने car में shoot किया हुआ है, और यहाँ पर भी motor ने काफी बढ़िया काम कि जो skin tones है, ये मुझे motor का काफी बहतर लगा, comparatively, ये है long shot, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें, तो जो color reproduction है, वो motor का काफी बहतर है, खास करके अगर हम जो trees है, उसकी तरफ ध्यान दे, तो काफी vibrant है, खास करके जो smart color segmentation है, वो motor का बहतर है, जो हर एक items है, फोटो में, उ अगर आप building के तरफ ध्यान दे, तो यहाँ पर भी motor ने काफी बढ़िया काम किया है, ये है selfie shot और यहाँ पर भी motor का जो shot है, ये मुझे काफी बहतर लगा, और selfie में भी आपको दो options मिलते हैं, एक wide selfie और एक है normal selfie, तो जो camera quality है, वो definitely motor की बहतर है, अब design की बात करते है, motor edge 50 pro क जो design है, काफी अलग है, काफी slim भी है, और lightweight भी है, इसका वजन है 186 grams, काफी lightweight है, और thickness है 8.19 mm, और इसका बाक है, ये silicon vegan leather finishing के साथ में आता है, ये जो handset है, ये ना सरिफ light है, slim भी है, और overall जब आप इसे हातों में पकड़ते हैं, तो काफी बढ़िया सा grip मिलता है, और ये eye back finish है, और जो colors है, ये Pantone curated colors है, काफी amazing है, और काफी unique भी है, वैसे इन दोनों smart phones का जो frame है, ये metal का बना हुआ है, वैसे OnePlus का जो back है, ये glass का बना हुआ है, वैसे OnePlus का जो वजन है, ये है 209 grams, काफी भारी है, comparatively, और thickness के अगर बात करें, तो इसका थिकनस है 8.8 mm, compared to 8.19 mm, तो definitely Moto slim भी है, और lightweight भी है, Moto Edge 50 Pro ये 50W wireless charging support के साथ में आता है, लेकिन OnePlus 12R smartphone जो है, इस पर wireless charging support नहीं दिया हुआ है, तो ये एक बहुत बड़ा added advantage है, Motorola Edge 50 Pro इसका जो display है, ये भी काफी बढ़िया है, ये दुनिया का पहला 1.5K 144Hz true color curved display, validated by Pantone के साथ में आता है, screen size 6.7 inches का है, और ये P-OLED display है, 10 bit, 2000 nits brightness के साथ में आता है, धूप में जो display है, बहुत ही बढ़िया तरीके से visible है, और ये जो OnePlus 12R है, इसका जो display है, ये 6.7 inches का है, M-OLED display है, Pro X HDR, 2780 by 1264 pixels resolution के साथ में आता है, ये 10 bit display है, HDR 10 plus support के साथ में आता है, इस पर Corning Gorilla Glass Victors 2 protection दिया हुआ है, और इसका जो और जो resolution है, वो भी Motorola का काफी बहतर है, Motorola Edge 50 Pro पर Android 14 रन हो रहा है, out of the box, वैसे जो handset है, ये से Android 15, Android 16 और Android 17 अपडेट मिलने वाला है, और 4 years का security updates भी मिलता रहेगा, आपको near stock Android experience मिलता है, bloatware free है, कोई भी unwanted application इस पर install नहीं किया हुआ है, काफी बढ़िया सा feel मिलता है, और ज Android 14 रन हो रहा है, लेकिन ये Oxygen OS 14 पर paste है, और मेभी इसे 2 या 3 साल का updates मिलेगा, लेकिन ये फिलाल confirm नहीं है, Motorola Edge 50 Pro ये 8GB ये 12GB RAM के साथ में आता है, और 256GB storage space दिया हुआ है, और ये देखें, ये है इसका speed test, storage का, overall score है 69433, OnePlus 12R ये 8GB और 128GB options में अविलेबल है, और ये है इसक speed test 72921 जो की थोड़ा सा भैतर है, compared to Moto लेकिन ज्यादा difference नहीं है, यहाँ पर Moto भैतर है क्योंकि ये ज्यादा RAM और ROM के साथ में आता है, और आज के तारीक में ज्यादा RAM और ROM always भैतर option है, software experience के अगर बात करें, तो आपको Moto पर ये काफी भैतर मिलने वाला है, इसमें बहुत स सकते हैं, उन्हें ऐसे लगेगा जैसे कि वो अपना phone उसकर रहे हैं, और जो भी applications वो install कर रहे हैं, वो उनके space में होगा, Moto unplugged का भी option है, और ये basically जो लोग ज्यादा mobile phones उसकरते हैं, उनके लिए काफी बढ़िया option है, एक तरह से अपने आपको disconnect कर सकते हैं, जो digital distractions हैं उनसे, और दो बहुत ही interesting feature एक तो है ready for, इसे use करके आप आप जो phone है से दूसरे devices के साथ में connect कर पाएंगे, stream कर पाएंगे, और Moto connect करके भी option दिया हुआ है, इसे use करके आप जो phone है से TV के साथ में या फिर जो बड़े monitors हैं उनके साथ में connect कर पाएंगे, तो ये जो features हैं ये basically आपको motor के phone पर ही मिलता है, OnePlus पर ये नहीं है, बैटरी के अगर बात करें तो Motorola Edge 50 Pro पर 4500 mAh की बैटरी है और ये 125W charging support के साथ में आता है, USB 3.1, DP 1.4 और ये जो OnePlus का smartphone है, इस पर 5500 mAh की बैटरी है और ये 100W charging support के साथ में आता है, अब यहाँ पर देखा जाए तो एक तरह से balancing हो गया ह लेकिन जो fast charging support है, वो Motorola पर भैतर है, तो इन जनरल आपको दोनों ही handsets पर काफी बढ़िया performance मिलने वाला है, performance की बात करें, तो Snapdragon 7 Gen 3 vs Snapdragon 8 Gen 2, यहाँ पर clearly जो OnePlus 12R है ये ज़्यादा powerful है compared to Moto Edge 50 Pro, अगर आपको ज़्यादा powerful hardware चाहिए तो ये OnePlus 12R आपके लिए बहतर option है, लेकिन ज एक्टिविटीज के लिए काफी बढ़िया है, प्लस गेमिंग के लिए अच्छा है, चलिए अब pricing की बात करते हैं, यह handset है Moto Edge 50 Pro, इसका pricing काफी बढ़िया है, यह 8GB, 256GB options में available है, with 68W charging box में वो charger दिया हुआ है, इसका launch price है 39999, और 12GB, 256GB वाला जो variant है, जो की मेरे पास है, इसका जो box है, इसमें आपको 125W charger मिलने वाला है, और इसका जो launch price है, यह है 35999, अब offers भी available है, आपको दो टाइप के discounts मिल सकते हैं, 2000 रुपिस का instant bank discount, या फिर cashback, leading bank cards के जरिए, या 2000 रुपिस का exchange bonus, selected platforms पर, तो जो effective pricing है, Motorola Edge 50 Pro का, 8256GB का, यह आपको पढ़ जाएगा तकरीब इसका effective pricing हो जाएगा, 31999 with additional offers, इसका जो प्राइजिंग है, इसका जो प्राइजिंग है, यह है 39999, तो Moto Edge 50 Pro, इसका जो प्राइजिंग है, यह काफी कम है, काफी जादा difference आपको मिलता है, तो अगर आप मुझ से पुछे, कौन सा बेस्ट ऑप्शन है, तो मैं definitely Moto Edge 50 Pro, इसका ज 50 Pro, पसंद करूँगा, इसका जो performance है, काफी अच्छा है, और pricing भी काफी अच्छा है, प्लस यह बहुत सारे unique features के साथ में आता है, जो कि आपको OnePlus के smartphone पर नहीं मिलता है, अगर आप यह product खरीदना चाते हैं, link मैंने video के description में दिया आवा है,